सिनिमा, टीवी शोवस और अब सिंगर बन चुकी अभिनेतरी अक्षरा सिंग किसी परिजय की मोहताज नहीं है यही वज़ा है कि उनकी शोहरत इन दिनों बुलंदियों पर है लेकिन उनकी सक्सेस कुछ लोगों को रास्त ही आ रही है और वे अक्षरा को बदनाम कर इंडरस्ट्री से आउट करने की साजिश कर रहे है यह बाते हम नहीं कह रहे हैं खुद अक्षरा ने दरबंगा में अपने स्टेज शो के दौरान कहा अक्षिणा ने कहा कि भोचपुरी इंडरस्ट्री के आज़े से ज्यादा मर्द लोग जो इंडरस्ट्री से बाहर करने के लिए मेरे पीछे पड़े है इस वज़ा से कदम कदम पर मेरे साथ कुछ ऐसा होता है जिससे लड़की होकर भी में अकेले दम पर लड़ती हूँ वे हमें इंडरस्ट्री से आउट करना चाते हैं लेकिन ईशो के आशुदवाद और अपने फैंस के प्यार के दम पर आज भी खड़ी हूँ YouTube कंपनी से आक्षण का एक संस्ट रिलीज हो रहा था जिसे कभी अक्षण के बेहत करीबी रहे पवन सिर्ण ने दबाव बनाकर गाना रिलीज होने नहीं दिया नतीजा अब अक्षिदा का यह गारा पंजाबी के चच्चित यूट्यूब कंपनी स्पीड रिकॉर्ड पर यह गाना जल्द रिलीज होने वाला है जिसको लेकर अक्षिदा बहुत एक्साइटेड है इसके अलावा भी अक्षिदा के प्रजेक्ट क कई दिगज लोग प्रभावित करने की कोशिश भी करते हैं इस तरह की घटनाओं से परशान अक्षिदा आकर कप तक चुप रहती है इसलिए दर्बंगा में एक शो के दोरान अक्षिदा ने कहा कि मेरे गानों को मिलने वाले व्यूस से कुछ लोग परशान है इसलिए वे म्यूजिक रिलीज करने वाली कमपनियों को कहते हैं कि मेरा गाना रिलीज ना करें उनके लिए वे ही खुद गाएंगे लेकिन कोई बात नहीं बहुत सारी म्यूजिक कमपनियां हैं लेकिन मैं ये कहना चाते हूँ कि मुझे अपने टालेंट ईश्वर और अपने दर्शको पर भरोसा है बिहार की बेटी हूँ किसी से डरने वाली नहीं जिसको जो करना है वो कर ले वैसे आपको बता दें कि अक्षरा से ब्रेक अप के बार पवन सिंग के पास पुब्लिक लिए ज्यादा नज़र नहीं आए वह ये अक्षरा ने एक के बार एक शोज और फिल्म मे कर सब को चुका दिया भुजपरी इंडस्ट्री मेल डॉमिनेटिंग इंडस्ट्री है इसमें अक्षरा सिंग की बढ़ती डिमांड से कई मेल स्टार्स को नागवार लग रहा है जिसकी शिकायत जनता के बीच खुद अक्षरा ने की है वह केरा चांड है मैं थिचależ आंग और आप देख रहे हैं अब भुग कि शरूर लाइं शलाज गें में नाज अब हरा झाल है को लाइН सब्भाई झाल ताобщर लेशर का उंद यह अव स्यक्राओ जान इंड इंडस्पेह सब्सराइड इंडस्णर ममी झाल ऐघ रि ada कर दो कर दो कर दो